Competition Community में बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की कला संस्कृति के संदर्भ में। देखो, इससे पहले एक छोटी सी एडवाइस आप सभी के लिए। आप सभी का एग्ज़ाम होने वाला है और कभी-कभी क्या होता है, एग्ज़ाम तो होने वाला है, हमें पता है कि एग्ज़ाम है, लेकिन हम उतने अच्छे से प्रिपेयर नहीं कर पाते, पढ़ाई में हमारा मन नहीं लग पाता। तो ऐसा क्या होता है कि हम बाकी चीज़ों से डिस्ट्रैक्ट होने लगते हैं। तो आपको उस समय क्या करना है, मैं आपको वो बताने वाली हूँ। देखिए, कुछ नहीं करना, एक सिंपल सा पेपर लीजिए या फिर एक बोर्ड लिख लीजिए। उस बोर्ड में आप अपने ड्रीम्स लिखिए कि आपको क्या-क्या करना है लाइफ में, आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए हैं। और यदि आप उस चीज़ को लिखते हैं और उसे बार-बार देखते हैं तो आपका अपने आप मन करेगा कि भाई अब तो पढ़ना पड़ेगा, यदि नहीं पढ़े ना तो इसमें से कुछ भी नहीं मिलने वाला। चलिए, तो इन्हीं विचारों के साथ मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ। हम चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ में, कला और संस्कृति के संबंध में। मध्य प्रदेश में कौन से नगर को बौद्ध नगरी के नाम से जाना जाता है? देखो, बात हो रही है बौद्ध नगरी की, इसका मतलब है कि भगवान बुद्ध से संबंधित कौन सा क्षेत्र रहा है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन है सांची, विदिशा, धार और मांडू। देखो, आपको पता है ऑलरेडी कि सांची जो है वह क्षेत्र बौद्ध धर्म से संबंधित रहा है और विदिशा भी रहा है, लेकिन इसका सही आंसर होगा सांची। अब सांची ही क्यों होगा? सांची स्तूप, साथ ही साथ में 40 से 45 अलग-अलग स्तूपों का निर्माण सांची में। सांची में वेदशाला भी बनाई गई थी, जो कि यहाँ पर बौद्ध भिक्षुक जो रहते थे उनके निवास के लिए विहार बनाए गए थे। तो ये सब हमें देखने के लिए मिलता है सांची में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। हीड़ गायन किस क्षेत्र को लोकगीत है? देखिए, हीड़ गायन किस क्षेत्र का लोकगीत है? ऑप्शन है बुंदेलखंड, बघेलखंड, मालवा और निमाड़। अच्छा, हीड़ गायन हमने पढ़ा था ना कि संध्या के समय एक जो रेल है वो बरसात के समय भीड़ में से थरथराती हुई निकल जाती है, तो भीड़ से हमने हीड़ गायन पढ़ा था। तो हीड़ गायन किस क्षेत्र का हो गया? संध्या के समय। कहाँ पर? बरसात के समय, मालवा के क्षेत्र में। तो ऑप्शन हमारा ये हो जाएगा मालवा। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा, क्योंकि मालवा के क्षेत्र के गीत है कौन कौन से? पहला हो गया रेल, तो रेलो गायन हो गया। अब रेल निकल रही किस समय? तो बरसात के नाम समय, तो बरसाती वार्ता हो गया। अब रात के समय की बात है तो संजा गीत हो जाएगा यहीं पर। इसके अलावा रेल कैसे निकल रही है? तो हीड़ से या फिर भीड़ से निकल रही है, तो हीड़ गायन। इसके अलावा हम देखते हैं कि ये जो रेल निकल रही है ना, ये थरथराती हुई निकल रही है, थरथराती हुई निकल रही है तो भरथरी गायन। इस प्रकार से हम मध्य प्रदेश में मालवा के क्षेत्र में गाए जाने वाले प्रमुख गायनों को देखते हैं। तो इसका answer option number C. Next question, Rai loknritya किस क्षेत्र का loknritya है? यहाँ क्षेत्र का अलग अलग होना चाहिए था। तो राई जो है ये मध्य प्रदेश का प्रमुख loknritya है, राज्य की loknritya भी है। किस क्षेत्र का है? बघेलखंड, बुंदेलखंड, उपयुक्त दोनों क्षेत्रों का, इसके अलावा उपयुक्त दोनों का नहीं है। जैसे ही हम राई की बात करते हैं ना, तो राई जो loknritya है यह बुंदेलखंड और बघेलखंड दोनों का है, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसके अलावा एक चीज और याद रखना है कि राई नृत्य में जो महिलाएं नृत्य कर रही होती है उसमें से बीच वाली जो महिला होती है, जो मुख्य नृत्यकी होती है, उसे बेड़नी कहा जाता है। देखो ऐसा नहीं कि लड़कियां ही डांस करेंगी, हो सकता है लड़के भी लड़कियों के कपड़े पहन के डांस कर ले, तो धोखा बिल्कुल नहीं खाना है, तो हो सकता है उन्हें भी बेड़नी ही कहा जाएगा जो भी मुख्य नृत्यकी होगी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। भगवान आदिनाथ की बहत्तर फीट की प्रतिमा मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बावन गजा, बड़वानी, खजुराहो, उदयगिरी और ओरछा। ये भगवान आदिनाथ आपको दिखाई दे रहे हैं। भगवान आदिनाथ का संबंध जो है वो जैन धर्म से है, ये बात दिमाग में पूरी की पूरी क्लियर करनी है। तो इसका सही आंसर होगा बावन गजा। बावन गजा किस जिले के अंतर्गत आता है? तो बड़वानी जिले के अंतर्गत पड़ता है। बड़वानी कहाँ पर लगता है? तो इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है। किस कौन सा क्षेत्र है? तो निमाड़ वाला क्षेत्र है, आपको ये भी क्लियर होना चाहिए। माच किस राज्य की नाट्य शैली है? माच जो है किस राज्य की नाट्य शैली है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल और बिहार। ये माच आपको दिखाई दे रहा है और ये आपको दिखाई दे रहा होगा उज्जैन का कार्यक्रम हो रहा है और इसमें यहाँ पे माच नृत्य चल रहा है, माच शैली चल रही है। ये देखो माच जो है एक नाट्य शैली है, नाट्य का मतलब होता है नाटक। तो ये जो नाटक है ये मुख्यतः मध्य प्रदेश का है, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। और मध्य प्रदेश का राज्य की नाट जो है वो भी माच ही है। मध्य प्रदेश में पशुपतिनाथ का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? मंदसौर, उज्जैन, रतलाम और छतरपुर। देखो जब हम बात कर रहे हैं पशुपतिनाथ के मंदिर की, तो मध्य प्रदेश में भगवान पशुपतिनाथ का मंदिर मंदसौर जिले में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर ए आएगा। और मंदसौर जिले में स्थित है, किस नदी के किनारे है? तो ये जो मंदिर है ये शिवना नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा इसी मंदिर की तुलना नेपाल के काठमांडू के पशुपतिनाथ मंदिर से की जाती है। कौन सा loknritya मध्य प्रदेश का नहीं है? पचमढ़ी, बीहू, भगोरिया और राई। देखो जब मध्य प्रदेश के loknritya की मतलब फोक डांस की बात आ रही है, तो जैसे ही यहाँ पे डांस की बात आ रही है ना, तो सबसे पहले राई को अलग कर दो, क्योंकि राई तो मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य है, तो ये अलग हो गया। भगोरिया नृत्य जो है ये अलग हो गया, क्योंकि ये किसके द्वारा, भील जनजाति के द्वारा झाबुआ वाले क्षेत्र में किया जाता है, तो भगोरिया नृत्य भी इसका आंसर नहीं होगा। पचमढ़ी भी हो गया खत्म, क्योंकि पचमढ़ी नृत्य भी किया जाता है कुछ क्षेत्रों में, कहाँ पे, होशंगाबाद वाले क्षेत्र के आसपास। बिहू नृत्य की बात करते हैं तो ये असम और उड़ीसा वाले क्षेत्र में किया जाता है, अर्थात ये मध्य प्रदेश का नहीं है और ये आपको नृत्य करती हुई महिलाएं दिखाई भी दे रही हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बिहू नृत्य। निम्नलिखित में से किस जिले में जहांगीर महल संग्रहालय स्थित है? भोपाल, टीकमगढ़, ग्वालियर और छतरपुर। देखो एक चीज और क्लियर करनी है कि जहांगीर महल कहाँ पर है? तो जहांगीर महल ओरछा में है। किस जिले के अंतर्गत आता है? तो निवाड़ी जिले के अंतर्गत आता है। किसने बनवाया? वीर सिंह बुंदेला जी ने बनवाया। तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं कि जहांगीर महल का संग्रहालय टीकमगढ़ जिले में स्थित है। अब टीकमगढ़ जिला कहाँ पर है? तो हम देख चुके हैं कि मध्य प्रदेश के उत्तरी वाले भाग में टीकमगढ़ जिला हमें दिखाई देता है। मुख्यतः ये बुंदेलखंड के क्षेत्र में ही लगता है। निम्नलिखित किस शहर में त्रिवेणी मेला का आयोजन किया जाता है? देखो जब पूछ रहा है कि त्रिवेणी मेले का आयोजन किस शहर में किया जाता है, ऑप्शन है खरगोन, पन्ना, रतलाम और शिवपुरी। त्रिवेणी मेला जो है ना वो रतलाम जिले के अंतर्गत लगता है, अर्थात हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, रतलाम जिला। और ये आपको जो मेला दिखाई दे रहा है ये रतलाम का त्रिवेणी मेला ही है। मध्य प्रदेश में जल विहारी मेला किस जिले में आयोजित होता है? गुना, छतरपुर, ग्वालियर और रीवा। देखो जो जल विहारी का मेला है ना, इससे पहले हमने इसके बारे में डिटेल और भी की है। तो ये मेला जो है वो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के अंतर्गत हमें दिखाई देता है। तो अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गणगौर मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का नृत्य है? मालवा, बुंदेलखंड, निमाड़ और बघेलखंड। गणगौर में आप ये देख सकते हैं, गणगौर माता का पूजन करते हुए महिलाएं। गणगौर जो है ये क्या है पहले आपको ये समझना है। देखो मध्य प्रदेश का काफी ज्यादा जो क्षेत्र है वो राजस्थान से लगा हुआ है, इस कारण से राजस्थान की काफी सारी संस्कृति हमें मध्य प्रदेश में दिखाई देती है। मध्य प्रदेश में नौ दिवसीय गणगौर माता का पूजन किया जाता है। इसमें रनुबाई की उपासना की जाती है, माता है ये रनुबाई, इनकी उपासना की जाती है। तो ये जो क्षेत्र है यह मुख्यतः हमें देखने मिलता है निमाड़ वाले क्षेत्र में। निमाड़ वाला कौन सा क्षेत्र है? खंडवा, खरगोन, बड़वानी, उस वाले क्षेत्र में हमें इस प्रकार का पूजन दिखाई देता है, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके अलावा मालवा के क्षेत्र में भी गणगौर की पूजा होती है ना।
बघेलखंड में कौन सा गायन प्रचलित है? बघेलखंड के जब हम गायनों की बात करते हैं तो हम देखते हैं बघेलखंड के क्षेत्र में विदेशिया गायन। विदेशिया गायन कौन सा है? जो लोग बाहर की तरफ में जाते थे वो लोग इस गायन को गाया करते थे, व्यापारी लोग, तो ये भी गाया जाता है। विरह गायन जो कि दुख में गाया जाता है, विरह में गाया जाता है, ये भी गाया जाता है। और बसदेवा गायन भी गाया जाता है। अर्थात बघेलखंड के गायनों में हमें उपयुक्त सभी दिखाई देंगे। यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत भवन का स्थापना वर्ष क्या है? उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छियानवे और 2000। देखो भारत भवन की जब हम बात करते हैं ना तो इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी को की गई थी, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। भारत भवन के बारे में हम बहुत डिटेल दे, देख चुके हैं। कहाँ पर स्थित है? भोपाल जिले में स्थित है। छीपा शिल्प किस जिले में प्रसिद्ध है? ग्वालियर, रीवा, सीधी और उज्जैन। देखो छीपा शिल्प की जब हम बात करते हैं ना तो ये जो छीपा शिल्प है ये ग्वालियर जिले में और उज्जैन जिले में दोनों में प्रसिद्ध है। तो इसका सही आंसर होगा हमारा Ujjain, option number D. Madhya Pradesh Hindi Granth अकादमी कहाँ स्थित है? देखो मध्य प्रदेश की जब हिंदी ग्रंथ अकादमी पूछ रहा है आपसे, भोपाल, इंदौर, उज्जैन और सागर। हिंदी ग्रंथ अकादमी की बहुत सारी किताबें भी निकलती हैं, आपको पता होगा। तो मध्य प्रदेश में जो अकादमी है इसका मुख्यालय या जो क्षेत्र है वह भोपाल में स्थित है, अर्थात यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। कोरकू बोली किन जिलों में प्रमुखतः बोली जाती है? बैतूल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद और उपयुक्त सभी। देखो कोरकू बोली है क्या, मैंने यहाँ पे एक डायग्राम लगा के रखा है, इसमें हम देखते हैं कोरकू बोली कहते किसको है। देखो कोरकू में बाल को हुप कहा जाता है, वहीं जो फेस है उसे मुंडो या फिर मुवर कहा जाता है। वहीं जब हम बात करते हैं हड्डी की, तो हड्डी को ओठा कहा जाता है। इस प्रकार से कोरकू भाषा हमें दिखाई देती है। यह मुख्यतः जनजातीय भाषा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यह बैतूल, छिंदवाड़ा और होशंगाबाद तीनों जिलों में बोली जाती है। मध्य प्रदेश के सिंहस्थ कुंभ मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? ए उज्जैन, महेश्वर, चित्रकूट और पचमढ़ी। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सबको पता है, अभी तक तो याद भी हो गया होगा कि सिंहस्थ कुंभ मेले का आयोजन उज्जैन में होता है, प्रत्येक बारह वर्ष में होता है, शिप्रा नदी के तट पर होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही होगा। लारू काजू उत्सव कौन सी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? भील, बैगा, सहरिया और गोंड। देखो लारू काजू उत्सव की जब हम बात करते हैं तो यह उत्सव जो है वह गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। हमें दिखाया जाता है कि लारू काजू उत्सव गोंड जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। गोंड जनजाति जो है इसका प्रमुख loknritya कर्मा है और कर्मा को गिनीज बुक में भी नाम दिया गया है।
निम्नलिखित में से कौन सी बुंदेली लोक चित्रकला का भाग नहीं है? सुरैता, संजा, नौरते और मोरते। देखो बुंदेली की बात हो रही है, मतलब बुंदेलखंड में कौन कौन सी बनाई जाती है, तो मोरते बनाई जाती है, बिल्कुल सही है। संजा गीत ये आपको पता होगा, ये मालवा के क्षेत्र में, संजा जो है मालवा के क्षेत्र में, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो गया, क्योंकि सुरैती और नौरते तो बुंदेलखंड में बनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। जिरोती किस क्षेत्र की सुप्रसिद्ध लोक कला है? जिरोती की बात हो रही है, निमाड़, मालवा, बुंदेलखंड और बघेलखंड। देखो जो जिरोती है ना, यह निमाड़ की एक विशेष प्रसिद्ध कला है। इसके अलावा जिरोती जो है ये बाकी क्षेत्रों में भी बनाई जाती है, अलग-अलग नाम से बनाई जाती है। मनसुखा लोकनाट्य मध्य प्रदेश के किस अंचल में प्रसिद्ध है? निमाड़, बुंदेलखंड, मालवा और बघेलखंड। देखो जैसी हम मनसुखा की बात करते हैं ना, तो मनसुखा एक ऐसा लोकनाट्य है जिसमें भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी के गीत गाए जाते हैं और इसमें नाटक किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा बुंदेलखंड। बुंदेलखंड के क्षेत्र में ये गाया जाता है। सैतम नृत्य मध्य प्रदेश में किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? बैगा, भारिया, भील और गोंड। देखो जब हम बात कर रहे हैं जनजाति की, किस जनजाति में सैतम नाम का नृत्य किया जाता है, तो इसका सही आंसर होगा भारिया जनजाति। भील भगोरिया करते हैं, गोंड कर्मा का नृत्य करते हैं, बैगा सैला नृत्य करते हैं, तो भारिया जो है वो सैतम नृत्य करते हैं। इसके अलावा भड़म नृत्य भी होता है, आपको याद रखना है ना। और भारिया जनजाति सबसे ज्यादा कहाँ निवास करती है? छिंदवाड़ा में निवास करती है। किस क्षेत्र में? छिंदवाड़ा के पातालकोट में निवास करती है। छिंदवाड़ा में पातालकोट में 90% जनजाति जो है वो भारिया जनजाति की है, इतना भी आपको याद रखना है। सूची एक को दो से मिलाइए तथा नीचे दिए गए कूट को क्लियर कीजिए, है ना, मतलब सीधे सीधे आपको बताना है कि कौन सा उत्तर सही है। मालवा का सहरा हो जाएगा, ठीक। इसके अलावा नहीं, सॉरी अरे यार, देखो मालवा का सबसे पहले आप आ जाओ मटकी नृत्य में। मटकी आपको पता है मालवा में किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर वन का फोर, तो ये दोनों तो पहले ही कट गए। देखो अब हमको देखना है कि कौन सा नृत्य किस क्षेत्र का होता है। तो हम देखते हैं कि जो हमारा बघेलखंड है, बघेलखंड में दादर नृत्य किया जाता है, तो बघेलखंड में दादर नृत्य किया जाता है। निमाड़ की बात करेंगे, निमाड़ में काठी नृत्य किया जाता है और बुंदेलखंड में हमें सहरा नृत्य दिखाई देता है। अर्थात इसका सही मतलब है हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से मध्य प्रदेश के किस जिले में ब्रज भाषा बोली जाती है? देखो जैसे ही बार आ रहा है ना कि ब्रज भाषा, तो ब्रज भाषा जो है वो कहाँ से संबंधित है? भगवान श्री कृष्ण से संबंधित है और श्री कृष्ण के ब्रज वाले क्षेत्र से संबंधित है, वृंदावन वाले क्षेत्र से। मुरैना, झाबुआ, छिंदवाड़ा और मंडला। देखो सबसे पहले जैसे ही हम ब्रज भाषा की बात कर रहे हैं तो मुरैना को, मंडला को पहले अलग करो, मंडला अलग हुआ उसके बाद छिंदवाड़ा को अलग करो, झाबुआ को अलग करो। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही होगा मुरैना जिले के अंतर्गत, क्योंकि मुरैना जिला जो है ये यूपी से लगा हुआ जिला है, तो इस कारण से यहाँ पर ब्रज भाषा बोली जाती है। अब ब्रज भाषा जो है वो हिंदी से काफी अलग होती है। कैसे? मैं आपको एक लाइन सुनाती हूँ। मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, भोर भयो गैयन के पीछे, मधुबन मोहे पठायो, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। इसका मतलब ये है कि भगवान श्री कृष्ण माँ यशोदा से बोलते हैं कि माता मैया मैंने माखन बिल्कुल नहीं खाया, आप बिल्कुल परेशान मत हो, मैंने तो नहीं खाया। क्यों नहीं खाया? क्योंकि भोर बई गैयन के पीछे, सुबह हुई और आपने मुझे गाय के पीछे भगा दिया। कहाँ पे भगा दिया? मधुबन मोह पठायो, मधुबन आपने मुझे भगा दिया, तो मैं कैसे माखन खा लूंगा जब मैं बाहर था। तो भगवान कृष्ण की एक लीला का एक दोहा है ये, तो मैंने आपको सुना दिया। मध्य प्रदेश कला परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1950, 1975, 1952 और 1960। देखो मध्य प्रदेश में कला को बढ़ाने के लिए, कला को प्रोत्साहित करने के लिए जो हमारा कला परिषद है उसका निर्माण किया गया और जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बावन में की गई, अर्थात ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? नागाजी का मेला मुरैना, बरमान का मेला नरसिंहपुर, पीर बुधान का मेला शिवपुरी, कान्हा बाबा का मेला सीहोर। देखो जब हम देखते हैं कि कौन सा सुमेलित नहीं है तो आपको पता होगा कि जो नागाजी का मेला है वो मुरैना में लगता है, ये बात बिल्कुल सौ प्रतिशत सच है। बरमान का मेला नरसिंहपुर में लगता है, ये भी ठीक है। पीर बुधान का मेला शिवपुरी में लगता है, ये भी ठीक है। लेकिन कान्हा बाबा का मेला सीहोर में नहीं लगता है, तो इस कारण से ये गलत होगा, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में भील जनजाति द्वारा निर्मित दिवाग्या किस शिल्पकला से संबंधित है? काष्ठ शिल्प, धातु शिल्प, बांस शिल्प और प्रशस्त शिल्प। देखो दिवाग्या की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा लकड़ी का, लकड़ी की मूर्ति बनी हुई है, लकड़ी का मतलब होता है काष्ठ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि काष्ठ शिल्प से संबंधित है दिवाग्या, जो कि भील जनजाति के द्वारा बनाया जाता है। इसके अलावा भीलों के द्वारा गलसन माला बनाई जाती है, भीलों के द्वारा punja dariya बनाई जाती है, जो कि बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। अर्थात यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा।
निमाड़ क्षेत्र का कौन सा गीत मूलतः कृष्ण लीला का गीत है? गरबा गीत, गवलन गीत, कलगी तुर्रा गीत। ये जो है कलगी तुर्रा होना चाहिए, ये तर्रा नहीं तुर्रा होगा। निर्गुड़िया गायन, देखिए निर्गुड़िया गायन या फिर निर्गुड़िया गायन जो है ये पारब्रह्म को मान के गाया जाता है। इसके अलावा जो गवलन गीत है या जो गावलन गीत है यह जो है वह कृष्ण लीला पर आधारित गीत है निमाड़ का। इसके साथ ही साथ में हमने मध्य प्रदेश में लोक कला से संबंधित संपूर्ण एमसीक्यू को समाप्त कर लिया है। इसके बाद हम समारोह के एमसीक्यू को कवर करने वाले हैं। आपको हमारी क्लासेस कैसी लग रही है हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you so much. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।